Hello everyone, welcome to my channel Deep Study. आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Biography of Nasir-ud-din Mahmud Shah, जो कि दिल्ली सल्तनत के एट रूलर थे और इल्तुतमिश के ग्रैंडसन थे। Nasir-ud-din Mahmud Shah eighth sultan of Delhi. इनका टाइम पीरियड 10 जून 1246 से 18 फरवरी 1266 तक था। इनका जन्म 1229 में हुआ। इनके पिता का नाम नसीरुद्दीन महमूद था, जिनकी मृत्यु 1229 में हो गई थी, जो कि इल्तुतमिश के बड़े बेटे थे। इनकी माता का नाम मलिक जहां जलालुद्दीन था। इनकी वाइफ का नाम मलिक जहां खानी, जो कि गयासुद्दीन बलबन की बेटी थी। इनकी मृत्यु 18 फरवरी 1266 को 37 साल की उम्र में हो गई थी। इस Graph के थ्रू हम समझने की कोशिश करते हैं। इल्तुतमिश, जो कि दिल्ली सल्तनत के थर्ड सुल्तान थे, वे अपने बेटे नसीरुद्दीन महमूद को नेक्स्ट रूलर बनाना चाहते थे, लेकिन नसीरुद्दीन महमूद की Death 1229 में ही हो गई थी, इल्तुतमिश की Death से पहले। तो जब इल्तुतमिश की Death हुई तो तुर्किश नोबल्स ने रुकुद्दीन फिरोज को दिल्ली सल्तनत का नेक्स्ट रूलर बनाया, लेकिन रजिया ने रुकुद्दीन फिरोज के खिलाफ विद्रोह छेड़ा, जिसमें दिल्ली के लोगों ने रुकुद्दीन फिरोज और उनकी मदर शाह तुर्कन को बंदी बना लिया और रजिया को दिल्ली सल्तनत का नेक्स्ट और फिफ्थ रूलर बनाया। रजिया ने दिल्ली सल्तनत पर चार साल तक रूल किया, जिसके बाद बहरम शाह, जो कि रजिया के भाई थे, उन्होंने रजिया को बठिंडा में बंदी बनवा लिया और चोरों के ग्रुप के द्वारा रजिया की हत्या करवा दी 15 अक्टूबर 1240 को। जिसके बाद मुइजुद्दीन बहरम दिल्ली के नेक्स्ट सिक्स्थ रूलर बने। मुइजुद्दीन बहरम एक नाकामयाब शासक रहे और उन्होंने दिल्ली पर सिर्फ दो साल तक रूल किया। एक नाकामयाब शासक होने की वजह से उन्हें उनकी ही आर्मी ने वाइट फोर्ट में बंदी बनाया और उनकी हत्या कर दी 15 मई 1242 को। 29 साल की उम्र में उनकी हत्या कर दी गई थी। जिसके बाद तुर्किश नोबल तुर्के चहलगामी ने मुइजुद्दीन बहरम के नेफ्यू और रुकुद्दीन फिरोज के बेटे अलाउद्दीन मसूद को दिल्ली का सुल्तान बनाया, जो कि दिल्ली दिल्ली के सेवंथ सुल्तान बने। अलाउद्दीन मसूद ने भी मसूद भी सुल्तान बनने की क्वालिटी नहीं थी और उस, आ, उसने तुर्किश नोबल्स और अदर ऑफिसर्स की कठपुतली की तरह काम किया। जिसके बाद ज़्यादातर रूलर्स ने खुद को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दिया। गयासुद्दीन बलबन, जो कि तुर्किश नोबल में से ही एक थे, उसने नसीरुद्दीन महमूद और उनकी माँ मलिके जहाँ के साथ मिलकर साजिश रची और अलाउद्दीन अलाउद्दीन को सुल्तान पद से हटा दिया, जिसके बाद Nasir-ud-din Mahmud अगला शासक बना। Iltutmish, Rukn-ud-din Firuz, Razia Sultan, बहरम शाह और अलाउद्दीन के बारे में मैंने पहले भी वीडियोस बनाई हुई हैं, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अगर आपने नहीं देखी है तो आप वहाँ से देख सकते हैं। Historical Facts, तबाकत निसारी, इसके बारे में पिछली तीन चार वीडियो में हमने काफ़ी डिस्कस किया है। यह बुक थर्टीन सेंचुरी में मिनहाज सिराज द्वारा फारसी भाषा में लिखी गई थी। तबाकत निसारी मोहम्मद तबाकत निसारी Nasir-ud-din Mahmud के दरबार में लिखी गई थी, जिसमें मोहम्मद गौरी से लेकर Nasir-ud-din Mahmud के टाइम पीरियड तक टाइम तक की सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है। ये बुक Nasir-ud-din Mahmud को कम्प्लीटली डेडिकेटेड है, क्योंकि मिनहाज सिराज जो थे वो Nasir-ud-din Mahmud के आ, कोर्ट के जो पोएट थे, तो इसीलिए जो मिनहाज सिराज है वो बुक तबाकत निसारी मिनहाज सिराज ने Nasir-ud-din Mahmud के कोर्ट में ही लिखी थी, टाइम पीरियड में ही लिखी थी। एक दूसरी बुक है तारीख़ मुबारक शाही। ये किताब अब्दुल सिरहिंदी के द्वारा लिखी गई थी सैयद वंश के शासक मुबारक शाह के टाइम पीरियड में। वैसे तो सैयद वंश के रूलर्स की इंफॉर्मेशन मिलती है, लेकिन इसमें लिखा गया है Nasir-ud-din Mahmud के बारे में कि उनकी Death उनकी Death बीमारी की वजह से हुई थी। किताब रहला, यह बुक फोर्टीन सेंचुरी में इब्न बतूता द्वारा अरबी भाषा में लिखी गई थी, जिसमें लिखा गया था कि गयासुद्दीन बलबन ने दिल्ली का सुल्तान बनने के लिए Nasir-ud-din Mahmud की हत्या कर दी। Early life, Nasir-ud-din Mahmud का जन्म 1229 में हुआ था। पिता का नाम Nasir-ud-din Mahmud था, जो कि Iltutmish के बेटे थे। उनकी माता का नाम मलिक जहां जलालुद्दीन था। Nasir-ud-din ने गयासुद्दीन बलबन की डॉटर से मलिक जहां खानी से शादी की थी। 1246 में वह दिल्ली के सुल्तान बने। दिल्ली के सुल्तान बनने के बाद बनने से पहले वह बहराइच के गवर्नर थे। तबाकत निसारी Nasir-ud-din Mahmud के दरबार में लिखी गई थी मिनहाज सिराजी द्वारा, जिसमें लिखा था कि वह दिल्ली के सुल्तान के सुल्तान सल्तनत के एक आइडल रूलर थे। मिनहाज सिराज Nasir-ud-din Mahmud के दरबार के एक कवि थे। Personal life, Nasir-ud-din Mahmud एक काइंड हार्टेड और होली रूलर थे और ईश्वर से डरने वाले शासक थे। Nasir-ud-din Mahmud एक डाउन टू अर्थ रूलर थे और उन्होंने मोनोगैमी की प्रैक्टिस की। मोनोगैमी का मतलब होता है कि उन्होंने सिर्फ एक ही शादी की और बहुत ही नॉर्मल लाइफ स्पेंड की। ऐसा कहा जाता है कि उन्होंने सरकारी खजाने में से एक भी पैसा नहीं लिया और कुरान की आयतों को लिखकर उन्हें बेचा और अपनी नीड्स को फुलफिल किया। उन्होंने गरीब और परेशान लोगों की मदद की, साथ ही साथ विद्वानों का संरक्षण भी किया था। Accession to throne, Ghiyasuddin Balban जो कि तुर्किश नोबल्स में से ही एक थे, काफ़ी ज़्यादा चालाक थे। गयासुद्दीन ने Nasir-ud-din और उनकी माँ मलिक जहां के साथ मिलकर साजिश की और अलाउद्दीन मसूद को पट से हटाकर Nasir-ud-din Mahmud को रूलर बनाया।
Political condition, उस टाइम पर जो गवर्नमेंट थी वो बलबन के अंडर में थी, क्योंकि निसार, निसारुद्दीन महमूद जो थे सिर्फ नाम मात्र के सुल्तान थे। निसारुद्दीन ने बलबन की डॉटर से शादी की और बलबन को उगल खां की उपाधि के साथ नायब ए मामलकत को की उपाधि दी। नायब ए ममलकत की पोस्ट मिलने के बाद बलबन ने अपने ट्रस्टवर्दी लोगों को अपर पोस्ट पर अपॉइंट किया, जिसमें कुशल खां को अमीर हाजिब की पोस्ट दी, शेर खां को लाहौर और भटिंडा का गवर्नर बनाया और अबू बकर को वजीर बनाया। Death 1265 में निसारुद्दीन महमूद की अचानक Death हो गई, जिसके बाद गयासुद्दीन बलबन को नेक्स्ट रूलर बनाया गया, क्योंकि Nasir-ud-din Mahmud का कोई बेटा नहीं था। Nasir-ud-din Mahmud का टाइम पीरियड 1246 से 1265 तक के बीच केवल आ, कुछ साल तक रहा। Nasir-ud-din Mahmud के Death के रिगार्डिंग हिस्टोरियंस के पॉइंट्स ऑफ व्यू बहुत अलग अलग हैं। कुछ हिस्टोरियंस मानते हैं कि Nasir-ud-din Mahmud की Death जहर देने की वजह से हुई थी, तो कुछ हिस्टोरियन का मानना है कि गयासुद्दीन बलबन ने Iltutmish गयासुद्दीन बलबन ने दिल्ली का रूलर बनने के लिए, दिल्ली का सुल्तान बनने के लिए Nasir-ud-din Mahmud की हत्या कर दी थी। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी और यूज़फुल लगी होगी। Thank you for watching. अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और subscribe करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको मेरी अपकमिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे।